तो देखे सरदियां आ चुकी है हिमाचल में तुचुनाव भी नहीं है फिर भी समोसो की भापने हिमाचल का सियास्ति तापमान बढ़ा दिया है सुखु सरकार के समोसा कांट पर बीजेपी ने समोसा मार्च निकाला एमाचल की सियास्ति में समोसा सबसे बड़ा मुद्दा बन कर उचल रहा है एक समोसे की कीमत तुम क्या जानो सीमसा है सियासत को सड़त पर ले आता है ये समोसा कीमत भले ही 10-20 रुपय को लेकिन करोणों के विधायक से ज्यादा ताकत रखता है ये समोसा जहां विधायकों की वगावत सरकार की रा नहीं पाती वहां समोसा सरकार को डिगाने का दम भर रहा है यकीन नहों तो इन तस्वीरों को देख लिए लोंग मार्ट टांटी मार्च के बारे में तो आपने इतिहास पे खूब पढ़ा होगा लेकिन आज साक्षात अपनी आखों से इतिहास बनते समोसा मार्च की तस्वीरें भी देख लिए भारतिये जनता युआ मोर्चा सारवजेनिक जबहों पर लोगों को समोसा बाढ़ रहा है हिमाचल के सियन सुकु साब भले ही समोसा नहीं खापा है लेकिन उनकी तस्वीरों को तो समोसा खिलाया ही जा रहा है आज हिमाचल का मजाक बन कर रहे गया है जहां भी बाहर के परदेशु में देश के जिन रजियों में हिमाचल का कोई व्यक्ति किसी को मिलता है उनका मजाक बनाते है देव भूमी की पहचान वाले हिमाचल में फिलाल समोसे की सियासी शेर खूब चड़े हुए है छोटे मिया बीजे वाई एम ने मोर्चा खोला तो बड़े मिया यानि बीजे पी भी समोसे को इंसाफ दिलाने मैदान में उतर आए सी एम सहब समोसा नहीं खा पाए तो क्या हुआ नेता प्रतिपक्ष ने समोसा पार्टी का आयोजन कर दिया समोसों से लदी प्लेट टेबल पर सजाई गई लाल चटनी नजर नहीं आए लेकिन हरी चटनी परोसी गई शायद जोशियों ने सियासत के लिए हरी चटनी ही शुप बताई गई जम कर समोसे खाए गए और खिलाए गए समोसे गले से लीचे उत्रे ही थे कि जुबा पर शोले तीक ही चटनी की शक्ल में नजर आए हिमाचल परदेश में जिस परकार कॉंग्रेस की सरकार यानि कि सुकु सरकार फैसले ले रही है उससे एक बार नेक दरजनों बार जग अंसाइब पुरी सरकार की परदेश में और पुरे देश पर में हुआ हिमाचल में समोसा गटक कर करप्शन के दाग लगाये जा रहे है लेकिन समोसे की ये सियासत सीमाओं में बंधी नहीं है हर्याना के मंत्री जी ने सलाह दी है सीम साहब समोसा नहीं सबल रहा तो सरकार कैसे समभालो जो मुख्या मंत्री अपना समोसा नहीं समभाल पा रहा है वो सारे हिमाचल की जनता को कैसे समभाल लेगा किस प्रकार से सारे हिमाचल को वो संभाल पाएंगे जो अपने समोसे को संभाल करने रखे असल में हिमाचल में सीम सुखु के लिए समोसे आये थे सीम साहब खा नहीं पाये थे क्योंकि समोसे गायव हो गए और इसी का पता लगाने के लिए निमाचल सरकार ने CID को जाच सौपी लेकिन वो समों से अभी तक पराद है